तो देखिए लास्ट टाइम पे हम लोगों ने क्या डिस्कस कर लिया, हमने ये डिस्कस कर लिया था कि हम अपना जो है सर्विस में हेलो वर्ल्ड एप्लीकेशन कैसे चलाएंगे, और हमने अपना कंट्रोलर बनाया था और सिंपल सा hello world application get mapping के थ्रू चला दिया था। ओके गाइज, तो पहली चीज़ तो मैं यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर करेक्ट करूँगा कि जैसे आप रिक्वेस्ट मेथड यहाँ पे स्पेसिफाई करने के बाद यहाँ पे method is equal to request यहाँ गेट पोस्ट पुट लिखने से अच्छा ये है कि आप सीधे यहाँ पे अगर आपको लग रहा है कि ये गेट की मैपिंग है तो सीधे आप क्या कर सकते हो, एट the rate यहाँ पे इसको हटा के सीधे अपने हिसाब से मैपिंग यूज कर सकते हो। जैसे ये गेट वाला मेथड सीधे आपके पास ये स्प्रिंग के कौन से वर्जन से आया मैं आपको बताऊं, स्प्रिंग 4.3 से बेसिकली ये एक ऐसा मॉड्यूल आ गया जिसमें आप अगर गेटर मेथड है तो आप सीधे get mapping at the rate get mapping specify कर दीजिए, तो आपका वही सेम काम हो जाएगा जो आप at the rate request mapping के बाद लिख रहे थे। तो इससे जो है थोड़ा सा हमारा काम आसान हो जाएगा। एंड यहाँ पे जो है हम पाथ वही दे देंगे जो हमें पाथ यहाँ पे लेना हुआ था, राइट। तो पाथ लेट से हेलो हाई जो भी आप ले रहे थे वो यहाँ पे रख लीजिए, स्लैश हेलो रख दीजिए, ठीक है। तो आप क्या हो जाएगा, अब आपको ये वाली लाइन पूरी लिखने से बच जाएंगे। तो अगर आपको गेट मेथड है तो at the rate get mapping, post method है तो at the rate post mapping, इस तरह से लिख सकते हो। एक चीज़ तो ये हो गया गाइस। दूसरा चीज़ ये हो गया कि ये हमारे मेथड का जो एंड पॉइंट यूआरएल हमने दिया है, ये यूआरएल आप अपने मेथड लेवल पे भी यूज कर सकते हो। तो मेथड लेवल पे हम जो, सॉरी क्लास लेवल पे यूज कर सकते हो। तो क्लास लेवल पे जो एनोटेशन होता है, जैसे एट the rate यहाँ पे अगेन मैं यहाँ पे रिक्वेस्ट मैपिंग एनोटेशन यूज करूँगा, तो at the rate request mapping annotation लगा के आप क्या कर सकते हो, आ, यहाँ पे क्या कर दीजिए, at the rate request mapping में यहाँ पे बेसिकली पाथ स्पेसिफाई कर दीजिए। ये एप्लीकेशन का हमारा एक बेस यूआरएल हो जाएगा। तो लेट से मैं यहाँ एपीआई डेवलप कर रहा हूँ तो, और वो भी रेस्ट एपीआई, तो मैं यहाँ पे इसका बेस यूआरएल जो है रेस्ट एपीआई नाम दे सकता हूँ, है ना। ऐसे करके मैं इसका रेस्ट एपीआई इसका बेस यूआरएल नाम दे दिया, तो ये एप्लीकेशन का एक बेस्ट बेस यूआरएल हो जाएगा। उसके अंदर से हेलो या हाई जो है ये हमारा सब यूआरएल हो जाएगा। देखिए मैं यहाँ भी यहाँ कुछ नहीं कर रहा हूँ, बस एप्लीकेशन को सेव कर रहा हूँ और रीलोड करूँगा, मतलब रीलोड नहीं करूँगा, लाइव रीलोडिंग अपने आप होगी क्योंकि मैंने यहाँ पे डेव टूल यहाँ पे ऐड कर रखा है। तो डेव टूल की वजह से ये लाइव रीलोडिंग अपने आप होती है, आपको कुछ नहीं करना है। बहुत ही एडवांस लेवल पे ये चीज़ इन्होंने बना के दे दिया है डेव टूल, जो कि मैंने डिपेंडेंसी स्टार्टिंग में ही बना के डाला था, राइट। तो अब मैं क्या करूँगा, अपने पोस्टमैन में जाके जैसे मैं यहाँ पे हाई पे रिक्वेस्ट भेजूंगा तो ये इस पर्टिकुलर हाई पे रिक्वेस्ट जो है अभी ये फुलफिल नहीं हो रहा है क्योंकि इस रिक्वेस्ट को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा है। क्यों नहीं कर पा रहा है? क्योंकि अब हाई नाम की एपीआई हमारे पास नहीं रही, क्योंकि उसका बेस यूआरएल बन गया रेस्ट एपीआई। तो रेस्ट एपीआई के अंदर बेसिकली हाई है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे लिखोगे, यहाँ पे आप लिखोगे रेस्ट एपीआई और स्लैश यहाँ पे लिख दोगे हाई, और उसके बाद यहाँ से जैसे हिट मारोगे तो ये देखिए ये सर्विस कॉल हो जाएगी। फिर इसी तरह से रेस्ट एपीआई के बाद आप क्या करोगे, अगर हेलो लिख दोगे तो ये जो हो जाएगा एप्लीकेशन का बेस यूआरएल के साथ एंड पॉइंट यूआरएल अटैच हो गया। देखिए यहाँ पे क्या है, एक टर्मोलॉजीज हैं, टर्म्स हैं, और ये जो टर्मोलॉजीज हैं इनको आपको ये नहीं कि अगर आप ये सोच रहे हो, बहुत से ऐसे लोग होंगे सोच रहे होंगे अरे हमें कौन सा ज़रूरत, हम तो android के बंदे, हमें क्या ज़रूरत है रेपोजिटरी वर्ड याद करने का, या एंटिटी वर्ड याद करने का, या पोजो वर्ड याद करने का, या एट ऑटो वायरिंग याद करने का, या गेट पोस्ट पुट, ये सारी चीज़ें जो है एक दूसरे से लिंक्ड हैं एकदम, बिल्कुल एकदम। चाहे आप android की बात कर लो, चाहे उधर java की बात कर लो, सब एक दूसरे से लिंक हैं चीज़ें, और हर एक जगह ये सारे कंसेप्ट यूज़ होंगे। अब जैसे ये बेस यूआरएल है, इसका मतलब आपको पता होना चाहिए कि बेस यूआरएल क्या होता है। जब किसी भी मेथड्स के क्लास लेवल पे ऐसे यूआरएल आप मेंशन कर देते हो और उस डिफरेंट डिफरेंट जो मेथड्स में जो यूआरएल होता है उसको एंड पॉइंट यूआरएल बोला जाता है, ठीक है ना गाइज। चलिए तो देखिए अभी क्या है, इन मेथड से हम हेलो हाय चला के तो कुछ करने वाले नहीं हैं, हमें तो अपनी रियल एप्लीकेशन की रियल एपीआई बनानी है, तभी उनसे कुछ फ़ायदा है, तो इसलिए मैंने उसको हटा दिया अभी, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, बेसिकली अपना यूज़र रजिस्ट्रेशन के लिए कंट्रोलर बनाएंगे, जिसमें यूज़र्स आएगा, अपना डेटा डालेगा, हमारा डेटा इंसर्ट होगा और फिर वो मतलब रिटर्न होगा, उस तरह से हमें काम करना है। तो हम क्या करेंगे, पब्लिक और यहाँ पे रिटर्न टाइप आपकी इच्छा है जो भी देना चाहते हो, तो मैं इसका रिटर्न टाइप बेसिकली यूज़र ले लेता हूँ, एंटिटी ले लेता हूँ। तो ज़्यादातर सर्विसेज जो भी बनती हैं उसका रिटर्न टाइप जैसे या तो एंटिटी होता है या तो एक रिस्पॉन्स एंटिटी होता है, वो हम कर सकते हैं। तो हमने अपना ही एंटिटी रिटर्न करा दिया और मेथड का नाम दे दिया, मतलब एंड पॉइंट मेथड है ना, रजिस्टर या यूज़र या यूज़र रजिस्टर, जो भी नाम आपको देना है दे दीजिए, क्योंकि इस मेथड का तो कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इस मेथड का जो यूआरएल होता है उससे हमें हमारा मतलब होता है। और ये मेथड बेसिकली हम यूज़र की इन्फॉर्मेशन स्टोर करने वाले हैं, तो at the rate post mapping use कर देंगे। देखिए बहुत आसान है, अब हम पोस्ट मैपिंग यूज करेंगे ना कि रिक्वेस्ट मैपिंग, फ़ायदा नहीं है। और लेकिन हाँ, इसका यूआरएल आप ज़रूर बता दीजिए, तो पाथ के अंदर बेसिकली इसका यूआरएल बता दीजिए। लेट से मैंने इसका यूआरएल ले दिया कि ये यूज़र रजिस्टर या ओनली रजिस्टर है ना, R E G I S T E R, ठीक है। तो, तो बेसिकली हमारा एक मेथड बन गया और इसका रिटर्न टाइप लगा देंगे ऐड रिटर्न स्टेटमेंट। अब क्या होगा देखिए, अब जब हम ये क्या सोच के बना रहे हैं एपीआई, ये हमारे दिमाग में तो होना चाहिए। देखिए मैं एपीआई ये बना रहा हूँ कि भाई कोई भी बंदा आया, आपने अपनी ऐप बनाई और ऐप में आपने अपना क्रेडेंशियल भरा, यूज़र नेम पासवर्ड सब कुछ डाला और रजिस्ट्रेशन हो गया। सबसे पहले हम ये करेंगे, फिर उसके बाद उस यूज़र को लॉगिन करवाएंगे, फिर उस पर्टिकुलर यूज़र के बेसिस पे और बहुत सारा काम करवाएंगे। जैसे मान लीजिए कि यूज़र का फॉरगेट पासवर्ड, ओटीपी, बहुत सारे फीचर्स हम अलग-अलग ऐड करने वाले हैं, राइट। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, यूज़र रजिस्टर नाम का बेसिकली एक क्लास बनाया हुआ है जिसमें यूज़र की डिटेल्स को हम रखेंगे, जो भी डेटा हमें डेटाबेस में स्टोर करना हो, ठीक है।
तो मान ली मान लीजिए कि कोई भी बंदा जो है अपना डिटेल भेजता है कहीं से, तो देखिए मैं आपको एक बात यहाँ पे ज़रूर एपीआई जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो आपको यहाँ पे बताना चाहिए कि डेटा जब भी कहीं से भी भेजा जाता है, है ना, तो जैसे कोई भी सोर्स हो सकता है, जैसे हमारी एपीआई को यूज करने वाला पीएचपी वाला बंदा हो सकता है, पीएचपी को यूज करने वाला जावा वाला बंदा हो सकता है, या android वाला बंदा हो सकता है। तो कोई एक ऐसा कॉमन मतलब फॉर्मेट चाहिए होता है जो कि हर जगह वर्ल्ड वाइड हो और हर जगह यूज़ होता हो। तो वो जो कॉमन फॉर्मेट होता है गाइज उसको बोलते हैं जेएसएन। तो जो जेएसएन होता है वो बेसिकली एक, एक कॉमन फॉर्मेट होता है जो कि वर्ल्ड वाइड हर जगह फेमस होता है और टेक्नोलॉजीज में यूज़ करा जाता है। चाहे आप जावा के डेवलपर हो, चाहे वो पाइथन के हो, चाहे वो किसी भी लैंग्वेज में जेएसएन का कंसेप्ट यूज़ होता है। तो जेएसएन एक बेसिकली एक वेल ऑर्गेनाइज्ड या वेल फॉर्मेट में जो है एक डेटा एक्सचेंज फॉर्मेट होता है, जिस फॉर्मेट को यूज करके डेटा एक जगह से दूसरी जगह जाता है। तो अगर आप जेएसएन की ऑफिशियल साइट भी ओपन करके देखोगे, JSON dot you know O R G, और इनका एक एचटीएमएल पेज है, तो इसमें भी लिखा हुआ है कि जेएसएन क्या होता है। तो जेएसएन एक जावा स्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट नोटेशन होता है जो कि एक light weight data exchange format होता है, ठीक है ना। इसमें दो कंसेप्ट आता है, एक जेएसएन ऑब्जेक्ट आता है, एक जेएसएन एरे आता है। अब देखिए जेएसएन का क्या कंसेप्ट होता है कि एक ईजी और ह्यूमन रीडेबल डेटा होता है बेसिकली, जो डेटा एक्सचेंजिंग में बहुत ज़्यादा यूज करा जाता है। मतलब आप अगर एक ऐप डेवलपर हो और ऐप में आप डेटा ऐप से एपीआई को भेज रहे हो और एपीआई ऐप को डेटा भेज रही है, तो हमेशा जो है ये जेएसएन एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है जो कि सपोर्ट मतलब यूज़ करा जाता है। जब जेएसएन नहीं था तो एक्सएमएल यूज़ होता था और सर्विस भी रेस्टफुल नहीं होती थी तो सोप सर्विसेज होती थी। तो जो सोप सर्विसेज होती थी वो डेटा एक्सएमएल में ही प्रोड्यूस करती थी, राइट। लेकिन रेस्ट सर्विसेज से एक्सएमएल जेएसएन सब प्रोड्यूस हो जाता है डेटा, राइट। लेकिन एक्सएमएल को रीड करना, हैंडल करना थोड़ा टफ होता था। अच्छा, किसी भी, चाहे एक्सएमएल हो चाहे जेएसएन हो, उसको रीड करना, उसको पढ़ने वाले प्रोसेस को पार्सिंग बोला जाता है, ठीक है। तो एक्सएमएल को पार्स करना या जेएसएन को पार्स करना, उसको रीड करना, पढ़ना, हैंडल करना थोड़ा सा टफ माना जाता था, राइट, थोड़ा टफ होता था। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बेसिकली हमारे पास जेएसएन है। तो जो जेएसएन है बहुत ही ईजी अंडरस्टैंडेबल होता है और एक जगह से दूसरी जगह कैरी हो सकता है डेटा ट्रांसफरिंग के लिए भी, और लाइट वेटेड होता है और साथ में डेटा पार्सिंग भी इसका बहुत ही सिंपल होता है। चाहे आप जावा के डेवलपर हो, चाहे डॉट नेट को हो, चाहे पीएचपी के हो, चाहे android के डेवलपर हो, हर टेक्नोलॉजी में जेएसएन होता है। तो जेएसएन को इम्प्लीमेंट करने के लिए जावा स्पेसिफिक भी बहुत सारी लाइब्रेरीज होती हैं। एक सिंपल जेएसएन होता है, ये जावा के अंदर सिंपल जेएसएन जो है ये जावा में जेएसएन को कन्वर्ट करने के लिए, किसी भी जावा ऑब्जेक्ट को जेएसएन में बदलने के लिए एक तरीका होता है, या जैक्सन होता है, या जेसॉन होता है। तो बहुत सारी लाइब्रेरीज हैं, बहुत सारी एन नंबर ऑफ लाइब्रेरीज हैं किसी भी जावा के प्रोग्राम को जेएसएन में बदलने के लिए, जेएसएन में कन्वर्ट करने के लिए, जेएसएन से रीड वीड करने के लिए, जेएसएन को पार्स करने के लिए ये यूज़ होता है, राइट। तो अगर आप एपीआई बनाने जा रहे हो तो आप, आप लोगों को एटलीस्ट जेएसएन का नॉलेज होना चाहिए, राइट। तो जैसे मान लीजिए कि आप यहाँ पे अभी एपीआई को थोड़ी देर के लिए होल्ड करके अगर हम जेएसएन पे आते हैं और मैं एज ए जावा डेवलपर पहली बार जावा या android डेवलपर पहली बार जेएसएन का मतलब पढ़ रहा हूँ, तो मुझे क्या करना है भाई, कुछ नहीं करना है। अगर जेएसएन को प्रैक्टिस करना है तो आप क्या करो, कोई एक लाइब्रेरी चूज करो कि किसमें आपको प्रैक्टिस करना है, जैक्सन में या जेएसएन में या सिंपल जेएसएन में। तो जिसमें भी करना है, मान लीजिए सिंपल जेएसएन में करना है तो आप सिंपल जेएसएन की मैवन डिपेंडेंसी लाइए, है ना, सिंपल जेएसएन मैवन डिपेंडेंसी आप सर्च कर लीजिए। तो सिंपल जेएसएन की मैवन डिपेंडेंसी है उसको ले आइए। उनके अंदर बेसिकली कुछ क्लासेस होते हैं, कुछ मेथड्स होते हैं जिनको यूज करके सीधे आप अपनी एपीआई में उसको इंप्लीमेंट कर सकते हो। कुछ नहीं है, बस इसको आप अपने प्रोजेक्ट में ऐड कर लीजिए। एक नॉर्मल एमवीसी बेस्ड प्रोजेक्ट नहीं, सिंपल नॉर्मल मैवन प्रोजेक्ट में आप इस पर्टिकुलर लाइब्रेरी को डाल दीजिए। देन आपको कैसे काम करना है, तो मैं आपको ऑनलाइन अगर आप है ना जेएसएन है ना जेएसएन इन जावा करके सर्च करोगे तो जावा में जेएसएन कैसे इंप्लीमेंट होती है, तो आपको बहुत सारी देखिए टॉप पे यही जो क्लास जो भी वेबसाइट आ जाती है तो उसको आप देख सकते हो और यहाँ पे देख सकते हो कि जेएसएन कैसे कैसे यूज़ होती है। बहुत आसान होता है। दो चीज़ें होती है यहाँ पे, एक जेएसएन ऑब्जेक्ट होता है, एक जेएसएन एरे होता है। तो जेएसएन ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए सिंपल जेएसएन जो हमारी एपीआई पड़ी हुई है, जो मैं आपकी आपको बता रहा था, उसमें सिंपल जेएसएन नाम की ही बेसिकली क्लास होती, सॉरी जेएसएन ऑब्जेक्ट नाम की क्लास होती है, है ना। और इसके पुट मेथड होता है। अब ये जो जेएसएन ऑब्जेक्ट क्लास होती है ना, इनडायरेक्टली मैप इंटरफेस को क्या करता है, इंप्लीमेंट करता है। तो ये मैप स्पेसिफिक क्लास है बेसिकली, जिसके अंदर पुट मेथड है, जैसे मैप में होता था कलेक्शन फ्रेमवर्क के, ठीक है ना। तो यहाँ पे बेसिकली क्या कर सकते हो आप, इसके पुट मेथड में आप, आप बेसिकली की वैल्यू पेयर में डेटा डाल दीजिए और जब इसको प्रिंट करोगे तो आपको इस फॉर्मेट में डेटा, यही सेम डेटा इस फॉर्मेट में दिख जाएगा। यही जो करली ब्रैकेट के साथ ये डेटा लिखा हुआ है that is JSON object basically, इसी को जेएसएन ऑब्जेक्ट बोलते हैं, ठीक है ना। तो देखिए जेएसएन आप पढ़ रहे हो तो एटलीस्ट आपको जेएसएन ऑब्जेक्ट का मतलब तो पता होना चाहिए। और अगर आपको जेएसएन एरे इसको कन्वर्ट करना है तो जेएसएन ऑब्जेक्ट को ही एरे में बदलना है या नेस्टेड जेएसएन बदलना है, तो इस तरह से देखिए जैसे किसी जेएसएन को पार्स करना है तो इसका पूरा कंटेंट यहाँ पे दिया हुआ है, आप कहीं पे जाके प्रैक्टिकल कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पे ज़रूरत है तो मैं खुद भी बता सकता हूँ, कोई बड़ी बात नहीं है। आप इस पर्टिकुलर जार फाइल को यहाँ से कॉपी करिए, आप अपने ही प्रोजेक्ट में जेएसएन, हमें अपने प्रोजेक्ट में जेएसएन नहीं डालना है। क्यों नहीं डालना है? क्योंकि हमने जब अपनी डिपेंडेंसी डाली थी ना, तो आप यहाँ पे आइए देखिए, यहाँ पे आप अपनी मैवन डिपेंडेंसी में जाके देखिए तो आपकी मैवन डिपेंडेंसी में यहाँ पे ऑलरेडी जैक्सन की जार फाइल होगी। दिख रहा है ये जैक्सन, दिख रहा है? ये तो जकार्ता है, सॉरी ये तो जकार्ता है, बट नीचे आपको जैक्सन भी मिलेगा। ये देखिए स्प्रिंग फ्रेमवर्क के अंदर स्प्रिंग बूट का जो आपने प्रोजेक्ट बनाया उसमें जैक्सन नाम का ऑलरेडी जार फाइल पड़ा होता है। तो ये जेएसएन, देखिए मैं आपको फिर से बताता हूँ, जेएसएन एक जेनरिक कंसेप्ट है।
इसको किसी ने बनाया कि जेसन ऐसे ऐसे लिखा जाएगा। कैसे लिखा जाता है जेसन? जेसन को लिखने का तरीका क्या होता है? जेसन को लिखने का तरीका बहुत सिंपल होता है। आप ऑब्जेक्ट लिखना चाहते हो, एरे लिखना चाहते हो, जेसन ऑब्जेक्ट को लिखने का तरीका ऐसे करली ब्रैकेट लगाइए, ऑब्जेक्ट ऐसे लिख दो। जैसे आपने लिखा नेम, है ना, उसके बाद यहाँ नेम के आगे लिख दिया डबल कोट में सूर्या, है ना, ऐसे, फिर कॉमा लगाया, फिर अगला लिख दिया ईमेल, फिर ऐसे कॉलन लगाया, यहाँ पे लिख दिया आपने Surya at Gmail dot com, इस तरह से। ये जेसन ऑब्जेक्ट होता है, राइट। और जेसन एरे कैसे रिप्रेजेंट होता है? जेसन एरे ऐसे रिप्रेजेंट होता है, एरे का साइन लगा के। इस एरे में आप अपना जेसन, ये क्यों मैं बता रहा हूँ, आप सोच रहे होगे क्यों मैं बता रहा हूँ। देखिए, आप android डेवलपर बनना चाहते हो ना, आप एपीआई बनाओगे और आपको जेसन का मतलब ही नहीं पता तो आप जेसन को कभी यूज ही नहीं कर पाओगे ना। जेसन कैसे पार्स करना है, कैसे यूज करना है, कैसे रीड करना है, है ना। तो इसलिए इसका नॉलेज आपको होना ज़रूरी है, राइट। तो JSON object and JSON array. तो मैं एक काम करता हूँ, जैक्सन, देखिए स्प्रिंग बूट में तो कुछ करना ही नहीं है क्योंकि हमारे पास जैक्सन की लाइब्रेरी ऑलरेडी है, और जो जैक्सन की लाइब्रेरी है वो ऑलरेडी जेसन में डेटा ले जाएगी, ले आएगी, सब कुछ जेसन में अपने आप होगा काम, और हमें चिंता भी नहीं करना है। लेकिन कम से कम नॉलेज तो होना चाहिए ना हमें। तो मैं एक काम करता हूँ, अपने पॉम डॉट एक्सएमएल में मैं जो सिंपल जेसन की जार फाइल है वो डाल देता हूँ और आपको एक जेसन का छोटा सा प्रोग्राम बना के आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये डिपेंडेंसीज में आप इसको ऐसे ऐड कर दीजिए, सेव कर दीजिए, राइट। वैसे कोई ज़रूरी नहीं सिंपल जेसन यूज करो, आप कोई भी मतलब जैक्सन भी यूज कर सकता था, उसके अंदर आने वाली क्लासेस को यूज कर सकता था। लाइब्रेरी बहुत सारी हैं। अब जैसे android में आप जाओगे तो वहाँ पे जेसन की लाइब्रेरी को लिए कोई और जार फाइल होगा, वहाँ पे अलग से एपीआई होंगी, अलग से क्लासेस होंगे। क्लासेस भले ही अलग होंगे बट फॉर्मेट यानी कि जेसन ऑब्जेक्ट और जेसन एरे को बनाने का तरीका तो वही होगा ना, ऐसा नहीं कि कुछ चीज़ें बदल जाएंगी, राइट। तो हमारी ये मेन क्लास जो ऑलरेडी बनी हुई है इसी में लिख देते हैं, हमें अलग से लिखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, है ना। अलग से क्लास क्यों बनाए, हम इसी में चला देते हैं। चलिए, तो देखिए मैं आपको एक जेसन ऑब्जेक्ट बना के दिखाता हूँ। तो आपको जेसन ऑब्जेक्ट कैसे बनाना है अभी मैंने आपको दिखाया वेबसाइट पे, ठीक है। तो, तो मैं लिखूंगा क्यों, मैं इसी वेबसाइट ही छाप देता हूँ ना, ठीक है। इतना टाइम लगेगा लिखने में, ये वो जल्दी जल्दी टाइप करो, तो मैं यहाँ से उठा के ऐसे लिख देता हूँ, है ना। ये देखिए ऊपर थोड़ा सा कर लेते हैं मैं, ये ये देखिए ये मेन कोड जो है, ये जेसन ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट बनाया, उसके पुट मेथड में ये सारा डेटा डाल के और इसको यहाँ पे प्रिंट करा लिया। ये देखिए अब ये देखिए इंपोर्ट करने के लिए कहेगा, तो जैसे इंपोर्ट करने का ऑप्शन आएगा तो हमारे पास दस लाइब्रेरी दिख जाएंगी। वैसे तो यहाँ पे एक ही दिख रही है सिंपल जेसन वाली, चलो कोई बात नहीं, क्योंकि जेसन ऑब्जेक्ट नाम की क्लास सिंपल जेसन में ही है। तो जैक्सन में क्या है, जेसन में कुछ और क्लास होगी, है ना। लेकिन यहाँ पे देखिए ये सब कटा हुआ इसलिए आ रहा है क्योंकि ये सब डिप्रिकेटेड है ना, ऑटो वायरिंग तो हो रखा है। तो यहाँ पे देखिए नेम ऐड कर दिया, नम ऐड कर दिया, बैलेंस ऐड कर दिया, मतलब की वैल्यू समझ लो हैश मैप का ऑब्जेक्ट बनाया है आपने, है ना। तो अगर ये सब आप इस लेवल पे चीज़ें पढ़ रहे हो तो आप हैश मैप तो जानते ही होगे, है ना, नहीं तो आप फिर पुराना पढ़ के आओ आप, राइट। तो जैसे आप इसको सेव करोगे, मुझे कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं भाई, ये तो ऑटोमेटिकली रीलोड होगा। अच्छा यहाँ पे एक्सेप्शन आ गया, मैंने कंट्रोलर में कुछ तो गलती नहीं कर रखी है।
नहीं, क्या एक्सेप्शन है, let me check what is the, okay class not found exception आ गया। Okay, class not found exception इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने अपने मे बी मैंने अपने पॉम डॉट एक्सएमएल को कहीं रिफ्रेश नहीं करा है या उसको अपडेट नहीं करा होगा, तो क्या पता हमारी क्लास जो है उसको वो नहीं खोज पा रही होगी, राइट। <clears throat> तो आप क्या करिए, यहाँ पे इसको अपडेट कर दीजिए एंड, uh, अपडेट करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, ठीक है, फाइनली ये अपडेट हो गया, ये अपडेट हो रहा है, स्टिल अपलोड अपडेट हो रहा है। एंड जब ये अपडेट हो जाएगा एंड, uh, ठीक है, सर्वर ऑलरेडी यूज़ में है, ये देखिए ये इस तरह से मैसेज वैसेज आ जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। ये ऑलरेडी सर्वर यूज है का मतलब ये हो गया कि हमारा सर्वर पहले से चल रहा था, अब दोबारा एप्लीकेशन को चला दिया, तो ये गलती करी भाई मैंने, ठीक है। तो मैं अपनी एप्लीकेशन में फिर से जाके राइट क्लिक करके यहाँ से ही रन एज कर दूंगा, रन एज java एप्लीकेशन, ठीक है। आप देखिए आज इसका नॉलेज आपको रहेगा तो आप इसको यूज करना, इसको पार्स करना बहुत ईजिली समझ जाओगे, तो आपको वहाँ पे दिक्कत नहीं होने वाली है, है ना। तो जेसन ऑब्जेक्ट क्लास के एक ऑब्जेक्ट से कोई भी जेसन ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो जाता है और जेसन एरे के थ्रू जेसन एरे बन जाता है। ऑब्जेक्ट के अंदर से एरे निकालना है तो get JSON array, get JSON object, ऐसे करके भी हमारे पास मेथड्स पड़े होते हैं जो ऑब्जेक्ट से एरे, एरे से ऑब्जेक्ट्स, ये सब निकालते हैं। जेसन एरे या जेसन ऑब्जेक्ट के अंदर पार्स मेथड भी होता है, जो कहीं से जेसन आ रहा है उसको आप दीजिए, उसको पार्स कर लीजिए, उसको रीड कर लीजिए। तो ये सारा चीज़ जो है हम बेसिकली यूज करने वाले हैं आगे चल के, इसलिए मैं आपको यहाँ बता दे रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे जब यूज़ करेंगे तो आप घबराइएगा नहीं, है ना। तो ये देखिए हमारे पास ये जेसन ऑब्जेक्ट जो है पूरा यहाँ पे प्रिंट होके आ गया, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्ट ऐसे बनता है। तो जेसन, अगर आपको कभी भी कोई डेटा जेसन में बदलना है तो जेसन ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट बनाओ, उसके पुट मेथड में डेटा डालो और इस तरह से वो ऑब्जेक्ट बन के दिख जाएगा। तो इसको किसी ने टू स्ट्रिंग मेथड ओवरराइड कर रखा होगा, इस तरह से ऑब्जेक्ट प्रिंट करा रखा है अपना, है ना। और अगर कहीं आपको मैनुअली हार्ड कोडेड ऑब्जेक्ट भेजना है तो इसी तरह से आप भेजोगे। जब कोई एरे भेजना है तो एरे इसी तरह से बना के भेजोगे। तो चलो ठीक है, तो इस तरह से हमारा जेसन ऑब्जेक्ट बन गया। फिर अगर आपको जेसन एरे बनाना है तो आपको एरे का ऑब्जेक्ट बनाओ, उसकी मेथड कॉल करो, बस इस तरह से काम हो जाता है। तो कोई बहुत बड़ी चीज़ है नहीं ये बेसिकली, है ना। तो जो मेरी लाइब्रेरी पड़ी हुई है तो उसको पड़े रहने देते हैं, उससे हमारा कोई नुकसान तो है नहीं, राइट। इसको सेव कर देते हैं। देखिए जैसे मैं सेव करूँगा दोबारा एप्लीकेशन रीलोड हो जाएगी और सारे चेंजेस हमारे हट जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और हमारा जो सिंपल जेसन की जार फाइल है वो पड़ी है तो पड़ी रहेगी, उससे हमारा कोई नुकसान नहीं है। और रही बात ये वाला जो कोड है, ये कोड भी यहाँ पे पड़ा रहेगा तो आपको मैं दे दूंगा, इससे भी हमारा कोई नुकसान नहीं है। चलिए, तो फिलहाल जेसन ऑब्जेक्ट से ऑब्जेक्ट बनता है, जेसन एरे क्लास के ऑब्जेक्ट से एरे बन जाता है। तो ये फॉर्मेट इसलिए हमें ज़रूरी होता है क्योंकि इसी फॉर्मेट डेटा जाएगा, इसी फॉर्मेट में आएगा। तो आपको नहीं चिंता करना है, आपको एकदम एफर्ट नहीं लगाना है। हो सकता है आपको android साइड में एफर्ट लगाना पड़े, बट यहाँ पे एकदम नहीं, वहाँ पे भी नहीं लगाना पड़ेगा क्योंकि वहाँ हम Retrofit यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि आप बस अपना, अपने मेथड में एट अपने एंड पॉइंट, सॉरी जो मेन कंट्रोलर है वो at the rate rest controller आपने लगा दिया। तो at the rate rest controller के साथ कंट्रोलर और रिस्पॉन्स बॉडी होती है। रिस्पॉन्स बॉडी हर मेथड में लगा होता है। रिस्पॉन्स बॉडी लगने की वजह से जो डेटा होता है ना, ये जेसन में ही रिटर्न करता है। अब जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे यूजर क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ। आप देखिएगा जरा, user u is equals to new user. मैं यूजर क्लास का ऑब्जेक्ट बनाता हूँ। मैंने यूजर क्लास में भी कुछ लिखा नहीं है, बट मैं ऑब्जेक्ट बनाता हूँ। अच्छा चलिए मैं यूजर क्लास में कुछ डेटा ले लेता हूँ। यूजर क्लास का मतलब एंटिटी क्लास के अंदर आने वाली क्लास, राइट। तो एंटिटी क्लास के अंदर लेट से मैं कुछ डेटा मेंबर ले लेता हूँ, कुछ वेरिएबल बना लेता हूँ, है ना। जैसे मैंने बना दिया private string name comma email comma pass, है ना। ऐसे मैंने नेम ईमेल पास मोबाइल ये हमने ले लिया। ओके गाइज, तो जब नेम ईमेल पास मोबाइल हमने ले लिया तो आपको पता है ना कि प्राइवेट डेटा का पब्लिक सेटर गेटर बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं, इनकैप्सुलेशन करते हैं। आपको इनकैप्सुलेशन करने के लिए इस प्राइवेट डेटा का पब्लिक सेटर गेटर नहीं बनाना है। तो आपने कहा सर क्यों नहीं बनाना है? क्योंकि हमने एक एनोटेशन, हमने एक एनोटेशन यूज कर देंगे, उस एनोटेशन का नाम है at the rate data annotation. और ये at the rate data annotation कहाँ मिलता है? ये मिलता है लॉम्बॉक। गाइज ये हमारा लॉम्बॉक का फायदा, जो मैंने लॉम्बॉक की प्लगइन भी आपको शुरू में बताया था कि इस, इस तरह से प्लगइन पड़ती है और साथ में डिपेंडेंसी पड़ती है। तो मैंने लॉम्बॉक की डिपेंडेंसी अगर ऐड कर दी आपकी एप्लीकेशन के अंदर, तो आपको प्राइवेट डेटा का पब्लिक सेटर गेटर नहीं बनाना है, क्योंकि at the rate data annotation is a combination of what? It is equivalent to the at the rate getter, at the rate setter, at the rate required args constructor, at the rate toString, at the rate equals and hash code. सब आ गया भाई, सब आ गया। लेकिन अगर आपको फिर भी at the rate no argumented constructor बनाना है तो आप at the rate no argument constructor लिख दीजिए। At the rate you know all argumented constructor बनाना है तो at the rate all argumented constructor लिख दीजिए। ये सब लॉम्बॉक के अंदर आने वाले एनोटेशंस हैं, जिस एनोटेशन से आप अपनी कोई भी क्लास के अंदर आने वाले जो बॉयलर प्लेट कोड होता है, बॉयलर प्लेट कोड किसे बोलते हैं, वो कोड जो मतलब जिसका कोई मतलब नहीं है, अननेसेसरी नंबर ऑफ लाइन को बढ़ा रहा है, मतलब सेटर गेटर वेटर बना रहे हो। अगर मेरे पास 20 प्राइवेट डेटा है तो 20 सेटर गेटर बनेगा, जो कि देखने में बड़ा बड़ा लेंथ ऑफ कोड हमारा बढ़ जाता है एप्लीकेशन का। उस चीज़ को हमारा लॉम्बॉक जो है रिजॉल्व करता है। और ये स्प्रिंग बूट का कोई कंसेप्ट नहीं है, नॉर्मल प्रोग्रामिंग में आप लॉम्बॉक को यूज कर सकते हो, कहीं पे भी आप स्प्रिंग की एप्लीकेशन बनाओ, कहीं पे भी यूज करो, कहने का मतलब ये है, है ना। तो इस तरह से जो है हमारा ये लॉम्बॉक का ये एनोटेशन से ये प्राइवेट डेटा का पब्लिक सेटर गेटर बन गया, और ये हमारी एक एंटिटी क्लास है। गए तो अभी ये क्लास एंटिटी क्लास नहीं बनी है, अभी एक नॉर्मल जावा बीन क्लास है। इसको एंटिटी बनाने के लिए at the rate entity annotation लगाऊंगा तब बनेगा। गाइस अगर मैं एट द रेट एंटिटी लगा दूंगा ना एट द रेट एंटिटी आपके रूम डेटाबेस से रिलेटेड है जो कि android में भी है। एकदम मैं आपको कंपैरेटिव स्टडी बता रहा हूँ, जो कि आप एकदम बिल्कुल तनिक भर कंफ्यूज ना हो कि नहीं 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 ये तो हमें यहाँ पे ऐसे होता था वैसे होता था, वहाँ पे भी ऐसे ही होगा। आप देखिएगा वहाँ पे भी हम अपना जो लोकल डेटा स्टोरेज यूज़ करेंगे, डेटाबेस यूज़ करेंगे, तो वहाँ पे एट द रेट एंटिटी लगा के आपकी अपनी कोई भी क्लास एंटिटी क्लास बन जाती है। लेकिन अभी मैं नहीं लगाऊंगा, अगर लगाऊंगा तो टेबल तुरंत डेटाबेस में बन जाएगा, आपको एक भी लाइन का कोड नहीं लिखना पड़ेगा। This is the beauty of JPA, Spring data JPA. ये एक डिपेंडेंसी मैंने जो डाली थी, इसके साथ सारा काम हो जाएगा और डेटाबेस कनेक्टिविटी वनेक्टिविटी सब हो चुकी है, आपको कुछ सिंगल लाइन का नहीं करना है। समझ रहे हो कितना आसान है, बच्चों वाला काम है ये। मैं आपसे क्या कहा था, बहुत ही बच्चों वाला काम है ये, बहुत ज़्यादा है ना। तो भैया आप अभी इसको ऐसे रहने देते हैं, और जो मैं अभी आपको बता रहा था जेसन, तो ज़रा मैं उसको समझा देता हूँ। तो मैं यूज़र क्लास का ऑब्जेक्ट बना के और उसके सेटर मेथड, अब यूज़र क्लास का जो रेफरेंस है यहाँ से मैं रिटर्न करा देता हूँ और इसके सेटर मेथड में कोई डेटा डाल देता हूँ। या मैंने मैचिंग आर्गुमेंट कंस्ट्रक्टर तो लिख रखा था, तो मैं चाहे तो यहीं पे डेटा डाल दूँ, नेम है ना, ईमेल, ठीक है ना, नेम ईमेल, नेम में नेम रहने देते हैं, ईमेल में ईमेल लिख देते हैं, नहीं ऐसा अच्छा नहीं लगेगा। नेम में नेम सूर्या देते हैं, ईमेल में Surya at Gmail dot com, ठीक है ना, name email, then mobile number में ये मेरा मोबाइल नंबर है, राइट, जिसको नहीं पता है वो भी जान ले, ठीक है ना, और ये मेरा पासवर्ड है, ठीक है, तो मैं माई पास करके यहाँ पे रख दिया, दैट्स इट. तो मुझे जो है ये कंस्ट्रक्टर भी नहीं बनाना था, वो लोम्बॉक के एनोटेशन से सब हो गया। गाइज आपने ये जो ऑब्जेक्ट बनाया, क्लास बनाया और इसे रिटर्न करा दिया, जरा इस मेथड को कॉल तो करें हम, जरा देखें क्या हो रहा है। अपने पोस्टमैन पे कॉल करके देखिए, जब पोस्टमैन पे इस एपीआई डॉट हेलो को रजिस्टर को जब आप हिट मारोगे ना, तो आप क्या पाओगे, जरा देखिए आप क्या पाओगे, अभी आप खुद ही देखिएगा क्या पाओगे, है ना। ये देखिए तो एक्सेप्शन आ गया यार, ये मेथड नॉट अलाउड हियर हो गया। सॉरी यार, एक्चुअली मैंने वहाँ एट द रेट पोस्ट लिखा था ना, वहाँ पे मैंने at the rate post mapping लगाई थी ना, तो पोस्ट मैपिंग <laughs> लगाने की वजह से वो रिक्वेस्ट मेथड पोस्ट मांग रहा था। चलिए ठीक है, मैंने रिक्वेस्ट मेथड पोस्ट दे दिया। गाइज ये देखिए कूल, बहुत ही बढ़िया फीचर, ओ माय गॉड, हाँ बिलीव नहीं हो रहा है कि ऐसा कैसे हो रहा है। भाई साहब आपने जस्ट एक ऑब्जेक्ट बनाया और यहाँ से ऑब्जेक्ट रिटर्न कर दिया, दैट्स इट. और इसने क्या कर दिया, अपने आप रिस्पॉन्स जो है जेसन ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करके दे दिया। This is the beauty of what, Spring Boot auto configurations. आपको कुछ नहीं करना पड़ रहा है। सोचो अगर आप खुद करते तो दिमाग में एकदम बिल्कुल कितना सारा मतलब दही बन जाता, मैं बता नहीं सकता हूँ, है ना। मतलब कहने का मतलब यह है कि बहुत सारा कोड भी लिखना पड़ता है ना।
पार्सिंग करती, कन्वर्ट करते, जेसन ऑब्जेक्ट में ऑब्जेक्ट बना के ऐड करते, और ऐसे हज़ारों जगहों पे ऐसा कोड लिखना पड़ता, तो बहुत टाइम लगता। अब अगर आप ये नहीं करते तो आप क्या करोगे, आप at the rate rest controller लगाओ, at the rate rest controller हटा के एट द रेट कंट्रोलर लगाओ। एट द रेट कंट्रोलर से भी आपकी सर्विस बनती है, लेकिन एट द रेट कंट्रोलर जब आप बनाओगे तो एट द रेट कंट्रोलर बना के आप इस सर्विस से चाहोगे जेसन में डेटा आ जाए, जेसन ऑब्जेक्ट, तो ये जेसन ऑब्जेक्ट में डेटा रिटर्न नहीं करेगा बेसिकली, ठीक है ना। ये नहीं रिटर्न कर रहा है, कुछ नहीं दे रहा है भैया, नो मैसेज अवेलेबल फलाना ढीमा का आ रहा है, रिस्पॉन्स तो 200 है, नहीं 400 है, क्लाइंट साइड सम इशू है, है ना, क्योंकि एट द रेट कंट्रोलर में आपकी रिक्वेस्ट जो है जेसन में ना आ रही है ना रिस्पॉन्स जेसन में जा रही है, तो आपको अपना रिस्पॉन्स जेसन में भेजना है क्या, तो आप एक काम करो, at the rate response body annotation लगाइए। तो जब at the rate response body annotation लगाओगे हर मेथड में जा जाके, तो आप उस पर्टिकुलर मेथड से ये बता रहे हो कि मैं इससे रिस्पॉन्स जो है जेसन में चाहता हूँ, और जो जैक्सन लाइब्रेरी है वो इंटरनली चलती है और इसको जेसन में कन्वर्ट करके आपको जेसन में अब डेटा मिल जाएगी। मिल गई कि नहीं मिल गई? लेकिन गाइस ये फिजिबल नहीं होता आपको हर मेथड में at the rate post response body लगाना, इसीलिए at the rate request at the rate rest controller लगाइए और बिल्कुल आप सुखी रहिए। आपको कहीं भी नहीं, जब एपीआई बना रहे हो तो रेस्ट कंट्रोलर लगाने में क्या दिक्कत है, है ना, तो रेस्ट कंट्रोलर ही लगा के आप हर जगह एपीआई बनाओ, राइट। तो इस तरह से ये कहानी होगी। अगला चीज़ गाइस ये होगा कि अगर मान लीजिए आप अपने इस मेथड को जेसन में ही डेटा भेजना चाहते हो तो, तो फिर उसी तरह से आप यहाँ पे आप अपनी क्लास का नाम बस बता दो, बस आप बस बिल्कुल उसके बाद चिंता मुक्त हो जाओ। जिस क्लास में आपको डेटा रखना है कुछ नहीं करना है, आपको अपनी क्लास का नाम देना है बस, दैट्स इट, भूल जाइए बाकी चीज़ें। तो आपने कहा हम अपनी क्लास का नाम देंगे तो क्या मेरे क्लास की ऑब्जेक्ट में डेटा सेट हो जाएगा क्या? बिल्कुल। तो कौन सा डेटा सेट होगा, कैसे सेट होगा, पता कैसे चलेगा? तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि आप एपीआई बना रहे हो तो उसमें क्या क्या डेटा रिसीव हो रहा है। तो इसमें basically name, email, mobile, password. तो जब आप एपीआई को कॉल करोगे तो बेसिकली चार डेटा भेजोगे। अब ये चारों डेटा इस यूज़र में आएगा और अगर ये डेटा आएगा तो फिर एक काम करते हैं, हम यहाँ ऑब्जेक्ट ना बना के इसी को ही रिटर्न करा देते हैं यूज़र को, है ना। अगर ये डेटा आएगा, रिसीव होगा तो सक्सेसफुल रिटर्न भी हो जाएगा, तो हमें ये पता चल जाएगा कि जेसन में डेटा आ रहा है और जेसन में डेटा जा रहा है, है ना। तो एक काम कर लेते हैं कि हम भेजने के लिए बेसिकली इसी को कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पोस्टमैन में देखिए यहाँ पे करके यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा जब पोस्ट आप यूज करोगे तो। अब अगर आप फॉर्म डेटा है तो आप फॉर्म लो, अदरवाइज आप यहाँ रॉ में जाके, क्योंकि हमें पता है जेसन में हमें भेजना है, तो मैं जेसन एप्लीकेशन यूज़ करके रॉ में जाके जेसन फॉर्म में डेटा भेजने जा रहा हूँ, ये डेटा भेजने जा रहा हूँ। और ज़रा मैं रिक्वेस्ट हिट मारता हूँ और देखता हूँ कि जो मैं डेटा भेज रहा हूँ अगर मेरे रिस्पॉन्स में ये डेटा रिसीव हो रहा है, है ना, तो इसका मतलब कि भैया डेटा नो भाई, नहीं भाई, कि डेटा तो हमारा जा तो सही रहा है लेकिन रिटर्न नल हो रहा है। इसका मतलब सक्सेसफुली जो मेरा डेटा है वो इस यूज़र ऑब्जेक्ट में नल रिसीव हो रहा है।
देखिए जब डेटा भेजते हैं ना जेसन ऑब्जेक्ट में, इस बात का ध्यान रहना चाहिए, ये जो की लिखी हुई है ना नेम में मोबाइल और पासवर्ड, ये नाम बिल्कुल आपकी जो एक परसिस्ट क्लास आपने बनाई हुई है, एंटिटी क्लास बनाई हुई है, जो बीन क्लास बनाई हुई है, तीनों बोल सकते हैं इसको, या पोजो क्लास इसको भी बोलते हैं। तो ये जो नाम है वो की का नाम यही होना चाहिए। तो वो सेव नहीं कर पा रहा है डेटा को, तो फिर मैं एक काम करता हूँ, इसके साथ एक एनोटेशन लगा देता हूँ, at the rate request body annotation, ठीक है ना। तो एट द रेट जैसे रिस्पॉन्स बॉडी होता है ऐसे at the rate request body annotation होता है। तो at the rate request body annotation लगा के इसको सेव कर देते हैं, दैट्स इट। और अब देखते हैं कि हमारा फाइनली वही डेटा हमें मिल रहा है कि नहीं। हाँ, ये चीज़ याद रहे कि भाई आप जो डेटा भेज रहे हो की का नाम वही रहना चाहिए जो हमारे प्राइवेट डेटा बनी हुई है, नहीं तो ये डेटा उसमें सेट ही नहीं हो पाएगा आपकी बीन क्लास में, है ना। आप यहाँ से रिटर्न कराइए, देखिए अब देखिए आपको फाइनली वही डेटा मिल गया, ये जो डेटा आपने भेजा था वही डेटा आपको मिल गया, राइट। तो ये गाइस ये तरीका होता है कि रिक्वेस्ट जो है जेसन फॉर्म में ही ले जाना और जेसन के फॉर्म में फर्दर रिटर्न करा देना। होप आपको चीज़ें समझ में आ रही हो, है ना। ये तो खैर अभी जब मैं ऐसा भेज रहा हूँ तभी तो मैं इसको आगे यूज कर पाऊँगा, है ना। तो ठीक है, चलिए हमने जेसन के फॉर्म में डेटा भेजा और जेसन के फॉर्म में रिसीव कर लिया और रेस्ट कंट्रोलर यूज कर लिया, ओके, और इन चीज़ों का हमें यूज़ समझ में आ गया। हम्म, तो अच्छा, अब ज़रा हम ना एक काम कर लेते हैं, यहाँ पे जो हम पोस्टमैन से डेटा भेज रहे हैं इसका नाम नेम वन लिख देते हैं, इसका नाम email one, password one and mobile. जैसे ऐसा लिख के आप ऐसे सेंड मारोगे तो आपको यहाँ पे नल मिल गया, क्योंकि इसका जो नाम है वो वेरी हो गया। तो होता क्या है कि जब ये, ये इस वाली लाइन में क्या हो रहा है, इस वाली लाइन में अपने आप आपका जेसन ऑब्जेक्ट जो है वो क्या कह सकते हो डिकोड हो रहा है, जेसन स्ट्रिंग में बदल जा रहा है और स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट्स के अंदर वो बदल के यूजर क्लास के ऑब्जेक्ट में वो डेटा सेट हो जा रहा है, समझ रहे हो। तो वो स्ट्रिंग के यूजर ऑब्जेक्ट में डेटा सेट हो जा रहा है और उसकी पार्सिंग अपने आप हो रही है, और जब वो पार्सिंग करके डेटा को रीड करता है, सॉरी स्टोर करता है, तो चेक करता है कि क्या की का नाम वही है, नेम ईमेल मोबाइल पासवर्ड ही है जो वहाँ से आप भेज रहे हो, नहीं ये तो नाम अलग है, तो नाम अलग है तो भैया वो सारा डेटा जो है आपके बीन ऑब्जेक्ट में सेट नहीं हो पाएगा। इस बात का ध्यान रहे कि जब आप जेसन में डेटा भेज रहे हो तो की का नाम आप अपने एपीआई बनाने वाले बंदे से पूछो कि मैं क्या की भेजूं भाई कि डेटा वहां पे सही से चला जाए और सही से आ जाए रिस्पॉन्स, तो वो बताएगा आपको। ओके गाइज, तो चलिए देखिए अब ये जो क्लास है, अभी आपने क्या क्या देखा, अभी तो आपने जेसन का यूज बस देखा कि जेसन कैसे कैसे होता है। मैं इसको हटा देता हूँ, ये अननेसेसरली हमारे लिए एकदम है ना <laughs> हेडेक पैदा कर रहा है, और इसको बंद कर देते हैं, है ना। और जो हमने आप सिंपल जेसन हमने यूज कर रखा है, सिंपल जेसन की आपको ज़रूरत नहीं है तो सिंपल जेसन की मैवन डिपेंडेंसी हटा दीजिए, नहीं तो आप कहोगे ये हमने क्यों लगाया था। तो बस आपको पढ़ाने के लिए कि भाई जेसन सिंपल जेसन से भी पढ़ सकते हो, जैक्सन से भी पढ़ सकते हो। जैक्सन तो हमारे पास था, मैंने इसलिए वहाँ नहीं बताया क्योंकि उसी नाम से वहाँ पे क्लास नहीं है। सिंपल जेसन में तो मिल गया था, वहाँ पे क्लासेस कुछ और होंगी जैक्सन में जब आप इम्प्लीमेंट करोगे। तो उसके एक बार मैं मैवन प्रोजेक्ट अपडेट भी मार दूंगा। रीज़न ये कहेगा कि भाई आपका जो वो जैक्सन है, सिंपल जेसन है, वो नहीं मिल रहा है, बार बार वो खोजता रहेगा, तो ये अपना प्रोजेक्ट सिंक विंक कर लेगा। ठीक है, चलिए भाई, अब हमारे पास कंट्रोलर था, आपने देखा, जिसमें हम मेन बिजनेस लॉजिक लिखते हैं, अपना बेस यूआरएल, अपना एंड पॉइंट यूआरएल यहाँ डिस्कस करते हैं, और साथ ही साथ हम एक एंटिटी क्लास बनाते हैं। एंटिटी क्लास मतलब वो परसिस्ट क्लास जिसके एक ऑब्जेक्ट से हम डेटा स्टोर करने वाले हैं, राइट। तो ये परसिस्ट क्लास में मैं थोड़ा सा और करेक्शन करूंगा, देन इस परसिस्ट क्लास को पूरा कंप्लीट कर दूंगा। तो क्या करेक्शन करूंगा, इसमें और कुछ फील्ड लूंगा, है ना, जैसे नेम, ईमेल, मोबाइल, पासवर्ड नहीं लूंगा, और भी कुछ फील्ड लेना चाहता हूँ। तो जो भी चलो वो मैं बाद में ले लूँगा, अभी मैं बस एक काम करता हूँ, मैं एट द रेट एंटिटी लगा देता हूँ। बस guys, at the rate entity लगाते ही अब ये जो क्लास बन गई वो एक एंटिटी क्लास बन गई, ये एंटिटी बीन बन गया, इस क्लास का एक ऑब्जेक्ट अब डेटाबेस में स्टोर करने के काबिल बन गया, एंटिटी, यस। तो जब एंटिटी आप लगाओगे तो आपको एंटिटी दो जगह मिलेगा, एक मिलेगा जेवेक्स डॉट परसिस्ट और एक मिलेगा O R G dot Hibernate annotation. तो हाइबरनेट हम यूज नहीं कर रहे हैं, हम जेपीए यूज कर रहे हैं। तो आप जेपीए का परसिस्ट वाला लाइब्रेरी डाल देना। ये देख लेना बहुत ही कॉमन सा चीज होता है जो कि हर जगह यूज होता है, मतलब मेरे मुझे लगता है हर टेक्नोलॉजी में यूज होता होगा। मैं बाकी टेक्नोलॉजीज में, जैसे मैं डॉट एंड वगैरह में तो नहीं काम किया हूँ, मुझे लग रहा है कि ये होता होगा जरूर। क्यों? क्योंकि एंटिटी का मतलब ही होता है कि यूजर का एंटिटी, यूजर का डेटा किसी एक क्लास का ऑब्जेक्ट जिसको आप डेटाबेस में स्टोर करना चाहते हो, persist object, bean object, POJO object या आप एंटिटी ऑब्जेक्ट कुछ भी बोलो, that is entity bean only. Okay, so ये एंटिटी क्लास बन गई। अब at the rate entity annotation JPA का लगाने से ये क्लास एंटिटी क्लास बन गई, जिस क्लास का एक ऑब्जेक्ट को डेटाबेस में स्टोर करा जाएगा। और आपने देखा ये मैं क्यों स्टोर करूंगा, क्योंकि मैं यूजर से कंट्रोलर से जब रिक्वेस्ट से डेटा ले आऊंगा तो रिक्वेस्ट बॉडी से डेटा आएगा, यूजर क्लास में स्टोर करूंगा और फिर उसी के नाम से टेबल बना दूंगा डेटाबेस में। फिर आप जब ऐप से डेटा भेजोगे तो ये टेबल में जाके स्टोर हो जाएगा। ठीक है, बट गाइस जब डेटाबेस में कोई टेबल बनता है ना, तो एक, एक नॉर्मलाइजेशन में आपने पढ़ा होगा अगर, तो ये बहुत बताया गया है कि आप किसी भी डेटाबेस में एक प्राइमरी की जरूर रखोगे, है ना। वैसे तो इसी नाम से कॉलम बन जाएगा, नेम, ईमेल, मोबाइल, पासवर्ड। अगर आप कॉलम नेम बदलना चाहते हो तो भी बदल सकते हो। आपने कहा टेबल नाम किस नाम से बनेगा, तो जो आपकी परसिस्ट क्लास है इसी नाम से बना देगा वो टेबल। अगर आप अपना टेबल का नाम स्पेसिफाई करना चाहते हो तो यहाँ नेम में दे दो। अगर आप, लेकिन ये ऑप्शनल है, अगर अलग से टेबल लेना चाहते हो तो at the rate table annotation है, इसको यूज कर लीजिए, है ना।
ये at the rate table annotation जो है इसको यूज कर लीजिए, जो कि स्प्रिंग 1.1 से 0 से ही है। आप यहाँ पे अपने टेबल का नाम दे दीजिए टेबल, और यहाँ पे name is equal to name specify कर दीजिए, आप अपने टेबल का नाम दे दीजिए। बट मैं क्यों यूज करूँ भाई, मुझे यूज करना ही नहीं है। एट द रेट टेबल लगाऊंगा तो मैं अपने पर्टिकुलर परचेज क्लास का टेबल का नाम दूंगा। ये बताओ कि मैं कितना नाम याद रखूंगा, यही मेरी परचेज क्लास है और इसी नाम से टेबल होगा, कितना अच्छा है याद रखना, है ना। और अपने इस पर्टिकुलर फील्ड का ही डेटाबेस में यहाँ जावा में इसकी फील्ड है और इसी नाम से अगर कॉलम बनेगा तो उसे भी याद करना बड़ा आसान होगा। नहीं तो फिर मैं एट द रेट कॉलम उसके बाद नेम ये सब मैं लगाऊं, है ना, क्यों लगाऊंगा, C O L U M N, ये देखिए, ये देखिए कॉलम और फिर मैं नेम लिखाऊं, ये लगाऊं, लगा सकते हो, बट ज़रूरी नहीं है ना। मैं एट द रेट कॉलम लगाऊंगा, कम से कम एनोटेशन में हमारा काम हो जाएगा। हाँ, लेकिन एक काम कर लेते हैं, आपको एक फील्ड बनाना पड़ेगा जिसको प्राइमरी की रखना चाहते हो आप। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं आईडी नाम से एक फील्ड बना देता हूँ, है ना, और इस आईडी के ऊपर प्राइमरी की जो है बना लेता हूँ, है ना, इसके ऊपर at the rate ID annotation लगा देता हूँ। देखिए किसी भी जेपीए की annotation at the rate ID है, जिस भी डेटा के आगे एट द रेट आईडी लगा देते हो वो पर्टिकुलर डेटा प्राइमरी की बन जाता है। यानी कि उस क्लास का जो एक मतलब जब ऑब्जेक्ट डेटाबेस में जाएगा तो जब टेबल बनेगा तो अपने आप वहाँ ये जो फील्ड है ये प्राइमरी की बन जाएगी, है ना, बाकी नॉर्मल की होंगे, नॉर्मल कॉलम होंगे। और वो प्राइमरी की अगर आप ऑटोमेटिकली जनरेट करना चाहते हो, अगर ऑटोमेटिकली जनरेट करना चाहते हो तो एट द रेट यहाँ पे जनरेटेड वैल्यू का ऑप्शन होता है और जनरेटेड वैल्यू में आप यहाँ पे एनोटेशन यूज कर दीजिए, क्या स्ट्रेटजी, और स्ट्रेटजी में बेसिकली इतने तरह की स्ट्रेटजी होती हैं प्राइमरी की को बनाने के, auto, identity, sequence and table, ये चार, चार स्ट्रेटजीज होते हैं प्राइमरी की को बनाने के, जिसमें ऑटो जब आप यूज करते हो तो ऑटोमेटिकली एक, है ना, एक मतलब जो है आईडी अपने आप ऑटोमेटिकली जनरेट होगा 1 2 3 4, बट इसके लिए डेटाबेस में हाइबरनेट सीक्वेंस का एक टेबल बनेगा और उस टेबल से ये मैप होगा और फिर वो बनाएगा। तो इसीलिए मैं वो एक्स्ट्रा टेबल नहीं चाहता, इसलिए मैं आइडेंटिटी यूज करूंगा, है ना। तो आइडेंटिटी यूज करने से डेटाबेस में कोई एक्स्ट्रा टेबल वगैरह नहीं बनेगा और आपकी इस पर्टिकुलर कॉलम का एक प्राइमरी की जनरेट हो जाएगा, बन जाएगा। अब गाइज मैं सेव करूंगा, फिर आप जादू देखिएगा, है ना। ये देखिए जैसे मैंने सेव करा, कंसोल को बड़ा कर दीजिए और जादू आप खुद ही देखिए। सेव बस मैंने किया था, है ना। तो ये देखिए अब जादू आने वाला है, है ना। जादू होगा, ज़रूर होगा जादू, है ना। नहीं हो रहा है जादू, नहीं होना चाहिए भाई जादू, क्योंकि उसको सेव करते ही यहाँ पे बेसिकली एक बार रीलॉन्च कर देता हूँ मैं।
सेव करते ही बेसिकली ये क्या करेगा, टेबल बनाएगा डेटाबेस में अपने आप। ये क्या है, इसमें एरर है क्या कुछ? Okay okay, let me check where the where the error है ना, हो सकता हो किसी जगह पे एरर हो। Okay, in this this application class there is some error, there is some issue. What is the issue? Actually I have imported this, you know, the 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 package, but this package is actually the jar file of this package is actually not available. तो ठीक है, मैंने इसको सेव कर दिया और एप्लीकेशन को दोबारा, मेरा प्रोसेस टर्मिनेटेड है क्या? यस टर्मिनेटेड है, तो दोबारा मैं चला देता हूँ। गाइस टेबल तो डेटाबेस में बन जाता है और ये जो शो एसक्यूएल करके प्रॉपर्टीज़ में टैग लगाया था ना, उसके वजह से हमारी एसक्यूएल जो है यहीं पे कंसोल में दिख जाती है कि हाँ चुका है। बट मे बी इस बार एसक्यूएल मतलब मेरा पूरा कंप्लीटली नहीं चला, यहाँ पे आउटपुट भी नहीं दिख रहा है। I don't know why the output is not showing. या नहीं, अभी आ रहा है, थोड़ा सा लेट आ रहा है, डिले आ रहा है। मे बी इसको मैं बड़ा करता हूँ और आपको यहाँ पे टेबल बनता हुआ देख देखने को मिलेगा, है ना। तो अगर आप किस्मत तो ज़रूर मिलेगा और नहीं भी मिला तो टेबल तो बनेगा ही बनेगा, बट किस डेटाबेस में बनेगा वो मुझे देखना पड़ेगा। एक टेबल ज़रूर बन जाएगा डेटाबेस। नहीं हो रही है एप्लीकेशन और इनिशियलाइजेशन होते ही आपने कहा सर वो डेटाबेस कनेक्टिविटी नहीं करेंगे क्या, क्लास डॉट फॉर नेम वगैरह जेडीबीसी कनेक्शन इस्टेब्लिश नहीं करेंगे क्या? कोई कनेक्शन इस्टेब्लिश नहीं करना है तो भी तो ये आपका स्प्रिंग बूट है। नहीं भैया ये तो हमारा चल चुका है, बट बट मुझे लग रहा है ना टेबल क्रिएशन हो चुका है। लेट मी चेक, भाई देखिए टेबल तो बन चुका होगा। अगर आपको अभी नहीं पता चल पा रहा है तो मैं दोबारा ड्रॉप करके आपको बना के दिखा दूंगा। तो पहले मैं ये देखता हूँ कि मैंने डेटाबेस क्या दे रखा है। अपने रिसोर्सेज के अंदर जाऊंगा, where is my resources, here is the resources. Inside this resources there is application dot properties and the database is crud. Okay, basically guys मैंने ये गलत दे दिया है क्रड नाम का, तो मेरे पास ऑलरेडी डेटाबेस और टेबल भी था, इसलिए उसने बनाया नहीं है, अपडेट कर दिया होगा। तो मैं एक नया डेटाबेस दूंगा, अभी आप देखिएगा। तो मेरे पास माई एसक्यूएल तो मेरा पहले से इंस्टॉल है, राइट। तो आपको भी मैंने बताया माई एसक्यूएल कैसे इंस्टॉल करते हैं, है ना। तो माई एसक्यूएल मेरा पहले से इंस्टॉल है, तो आप माई एसक्यूएल लिख के एंटर मारिएगा, आपका माई एसक्यूएल ऑन हो जाएगा। एंड माई एसक्यूएल में जाके मैं एक डेटाबेस क्रिएट कर दूंगा, है ना, रेस्ट एपीआई नाम से बना देता हूँ, ठीक है। तो, तो यहाँ पे मैं रूट लिख देता हूँ और यूज कर देता हूँ रेस्ट, नहीं नहीं क्रिएट करूँगा, create database and rest API and enter, ठीक है। तो मैं ये REST R E S T A P I, ठीक है, R E S T A P I, जैसे मैं इसको सेव करूँगा तो अब आप देखिएगा, है ना, मैंने सेव करा है बस, ठीक है। देखिए मैंने सेव करा है, डेव टूल से लाइव रीलोडिंग हो रही है और इसमें टेबल ज़रूर बनेगा, है ना। <laughs> बट ये टेबल कहाँ चला गया भाई, where is the table? Table बना है, ये देखिए, ये देखिए थोड़ा फॉर्मेटेड तरीके से नहीं दिखा, ये देखिए टेबल बना है। I don't know सिर्फ फॉर्मेटेड तरीके से क्यों नहीं दिखाया, क्योंकि मैंने सो एसक्यूएल और सो एसक्यूएल फॉर्मेट का भी जो यहाँ पे फॉर्मेट नहीं डाला है क्या, मैंने फॉर्मेट एसक्यूएल ट्रू कर रखा है, तो ये फॉर्मेटेड तरीके से एसक्यूएल क्वेरी बना दिया और यहाँ से ये देखिए ये सारा चीज़ हम कंसोल में देख पाते हैं, राइट। तो ज़रा हम देखते हैं भैया हमारा टेबल बना या नहीं बना। तो इसके लिए आप क्या करिए, शो टेबल्स कर दीजिए। तो हमने तो कोई टेबल बनाया नहीं, आपके सामने डेटाबेस बनाया था, ओके, नो डेटाबेस सेलेक्टेड, तो यूज़ कर दीजिए, बेसिकली यूज़ कर दीजिए रेस्ट एपीआई एंड सेमी कॉलन लिख के एंटर मार दीजिए और यहाँ पे कर दीजिए सेलेक्ट स्टार फ्रॉम, नहीं नहीं नहीं, D E S C user enter, नहीं यूजर्स नहीं user enter, sorry sorry, U S E R enter. ये देखिए ID name email mobile password, user का नाम, क्लास का नाम यूजर था तो टेबल भी यूजर हो गया। गाइस एकदम डिट्टो इसी तरह से android में रूम डेटाबेस में भी ऐसे ही काम होता है। आप एट द रेट टी लगाओगे वहां पे भी रूम बन जाएगा और ऐसे ही काम हो जाएगा। वो मैं वहां पे यूज करने वाला हूँ, बट अभी तो ये अलग। अब बाकी क्या कहानी है वो हम अगले सेशन में।